दोस्तों, आजकल आपने सुना होगा सोशल मीडिया के माध्यम से कि एक पति ने अपने पत्नी को पढ़ाया और वह महिला प्रशासनिक अधिकारी बनी और उसके बाद डाइवोर्स जैसी चीज़ें जो हैं आ रही हैं चर्चा में। मैं इस घटना के माध्यम से एक बात आप लोगों से शेयर करना चाहता हूँ और करने की वजह क्या बनी है वो भी मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों, आपको पता है कि मैं एक अध्यापक हूँ। पिछले कई वर्षों से सामान्य अध्ययन एक दिवसीय परीक्षा के लिए पढ़ाता हूँ मैं। आज मैं तब जान के हैरान हो गया कि सुपर टेट, आप जानते हैं कि टेट के बाद सुपर टेट होता है अध्यापक भर्ती के लिए, यूपी की बात कर रहे हैं। तो उसमें वो बैच में पढ़ा रहा था, तो उसमें से आज दो लड़कियाँ नहीं आईं जो अपनी बेस्ट फ्रेंड थी, दोनों लोग अच्छे से। तो जब डायरेक्टर सर के द्वारा जब संपर्क साधा गया तो जानकारी मिली कि उनके जो पति देव हैं वो शादीशुदा हैं दोनों ही, उनके पतिदेव ने उनको भेजने से मना कर दिया। जब ये वजह जानने की कोशिश करी गई कि भाई क्यों भे, नहीं भेज रहे हैं, तो उन्होंने बताया कि नहीं साहब, अब हम इन दोनों को नहीं पढ़ाएंगे। और उसकी वजह जो बताई गई वो अभी जो मैंने घटना आपको बताई है वो यही बताई गई कि नहीं साहब, इनका कोई भरोसा नहीं है कि आगे चल के सफल हो जाएं और ये हमारी लाइफ बाद में प्रभावित हो सकती है। दोस्तों, दंग रह गया ये सुनकर के। हालांकि लक्ष्य लक्ष्य होता है, वो चाहे सुपर टेट हो या चाहे वो प्रशासनिक अधिकारी, वो चाहे आईएएस हो या फिर पीसीएस हो। हालांकि सोशल मीडिया से जो खबर आई है कि प्रयागराज या दिल्ली से जो सिविल सर्विस के बच्चे तैयारी कर रहे थे, स्पेशली शादीशुदा महिलाएं जो तैयारी कर रही थी, उनके उनके हस्बैंड ने बुला लिया। इसी बात को ध्यान में रख करके बच्चों, एक कहानी सुनी है ना कि एक मछली जो है ना सारे तालाब को गंदा करती है। लेकिन एक बात को समझने की कोशिश करिएगा कि माना कि उस केस में जो भी चीज़ें नकारात्मक आई हैं, शादीशुदा या पत्नी के द्वारा पति को ठेंगा दिखाने वाली बात है, लेकिन दोस्तों एक बात कहें, संस्कारों में बहुत ज़्यादा ताकत होती है, संस्कारों में बहुत ज़्यादा दम होती है। उन संस्कारों का भी तो हमें सम्मान करना चाहिए। यदि वो बेटी जो पत्नी है तो किसी किसी की बेटी भी होगी, अगर वो पत्नी पढ़ना चाहती है और आपके मन में भी ऐसे भाव थे कि आप उसे पढ़ाएंगे, तो आप एक घटना की वजह से आप उस बेटी को पढ़ने से क्यों रोक रहे हैं? महिला सशक्तिकरण की दिशा में ये कदम बहुत महत्वपूर्ण है। रही बात कि आगे चल के क्या होगा, ये बात की बात है। समझ पा रहे हैं? आपका जो कलीग है, है ना, आपकी जो पत्नी है, भरोसा तो करिए। अगर आप भरोसा नहीं करेंगे और इस प्रकार से सोशल मीडिया के आधार पे आप अगर निर्णय लेंगे, इससे इससे बुरा क्या हो सकता है? तो मेरा आप लोगों से हाथ जोड़ के विनम्र निवेदन है, मैं अध्यापक के रूप में मैं आपसे बात कर रहा हूं कि वो जो बेटियां है ना, मैं अपने बैच में ढेर सारी बेटियों को मोटिवेट करता हूं, उनके अंदर हवा भरता हूं इस बात के लिए कि नहीं, you can do, तुम कर सकते हो।
बात बुरी ना लगे, क्षमा चाहूंगा। पुरुष प्रधान समाज में जब महिला आगे बढ़ती है ना, तो कहीं ना कहीं पुरुष का ईगो हर्ट होता है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि jyoti maurya sdm के केस में उन्होंने जो किया, मैं समर्थन बिल्कुल नहीं कर रहा हूं। उनके खबर आई है कि उनके क्या किससे संबंध हैं, उस निजी व्यवस्था के प्रति मैं कुछ नहीं बोलना चाहूंगा। लेकिन हाँ, पति पत्नी का रिश्ता जो है ना, वो विश्वास सबसे बड़ी बात होती है। उस रिश्ते का आधार ही विश्वास होता है। तो जितने भी पतिदेव हैं और जो अपनी पत्नियों को पढ़ाना चाहते हैं, मेरा आपसे प्यार भरा एक बात कहनी है, भरोसा करिए, आपने बॉन्डिंग जो करी है, आपने इलाहाबाद उनको यदि भेजा, वो स्पेशली पति जो कोचिंग अपनी बेटी को सुपर टेट वाले जो हैं, अगर वो हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो प्लीज़ आपसे भी मेरा विनम्र निवेदन है, उन बेटियों को भेजिए जिससे कि वो सरकारी सिस्टम के अंग बने और एक शिक्षिका के रूप में या प्रशासनिक अधिकारी के रूप में समाज को सुदृढ़ कर सकें। ठीक है ना? बस यही मेरा आपसे गुजारिश है, सकारात्मक सोचिए, नकारात्मक मत सोचिए। और अगर आप ऐसे सोचेंगे तो लाइफ में, जीवन में बहुत सारी नकारात्मक चीज़ें होती रहती हैं और आप उन्हें नज़रअंदाज करते हैं। इसलिए भरोसा रखिए, उन बेटियों को और जो आपकी पत्नियां वाइफ हैं, फिर से पूरी ताकत से भेजिए, जिससे कि दुगनी ताकत से अपने आप को प्रूफ करें। संस्कार में बहुत दम होती है। आपके भाव, आपके मन के भाव, आपकी गरीबी, आपकी बुरी स्थिति, वो चाहे पति पढ़े चाहे पत्नी पढ़े, सुदृढ़ तो आप ही होंगे ना। तो मैं उम्मीद करता हूं कि मेरा जो सकारात्मक मैसेज है वो आप तक पहुंच चुका होगा। आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thank you, जय हिंद।